सिरी गणेशाय नमा दोस्तो ओम गणपती समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के कन्या रासिफल के बारे में कि आज के दिन कन्या रासिफल को किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और किन किन चीजों से इनको फायदा होगा इनका बिजिनेश और व्यापार कैसा रहेगा इनका केरियर और घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी इसके साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आपका दिनों भी बहतर और अच्छा हो सके दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफिशन की बेल को दबाएं जिससे आप तक नहीनी वीडियो समय समय पर पूल सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा कन्या रासी वालों का आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या पॉचिटिव रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आर्थिक द्रश्टी से बहुत ही सुब रहेगा सीखने की ललक को बनाए रखें भूश्य के लिए ये बहुत ही लाबगारी सिथ होगा सिख्षा के छेत्र में केरियर बनाना चाहते हैं तो प्लानिंग करना सुब रहेगा साथ ही हार्डवेर के कारोबारी मुनाफे के लिए सजग रहें स्टॉक मैंटेन करते समय ग्रहावकू को पसंद को भी रात मिक्ता दें युवा मित्रों के साथ केरियर को लेकर सार्थक भातचीत करेंगे और यदि गलत संगती में हैं तो उसे ततकाल छोड़ने के लिए द्रड़ संकल्प लेना भूश्य के लिए उत्तम रहेगा और अपनी दिन्चरिया को नियमित बनाए रखें आज इरह कोजर आपके लिए भाग्योदे इस्तितिया बना रहा है साथ ही रुके कारियों में गती आएगी और सामाजिक मान सम्मान प्राप्थ होने से आपके व्यक्तित में निखार आएगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी नेगिटिव बातों के बारे में आज घर परिवार और संतान के पिर्दी चिंता उत्पन हो सकती है साथ ही आमदनी अच्छी होने के साथ साथ खर्चों में भी बढ़ोतरी होगी जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती डगमागा सकती है अते जरूरी बजट बना कर चलना जरूरी होगा साथ ही क्रोध और अपनी इगो पर भी नियंतरिन रखना होगा इससे प्रिस्तिया आपके अनुकुल बनी रहेंगी जियां दोस्तो दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपके विवसाई के बारे में आज विवसाई और नौकरी में कुछ परिवर्तन लाने की जरूरत है और आप इसमें सफल भी रहेंगे आपकी योग गता और काबलियत खुल कर लोगों के सामने आएगी साथ ही जन संपर्क आपके लिए एक सफलता प्राप्त होगी दोस्तो अब बात कर लेते हैं आपकी लव-लाइफ के बारे में वहवाहिक जीवन सुक में रहेगा प्रेम संबंदों में नजदी की आएगी जीवन सातिका सहीयोग और समर्थन प्राप्त होगा कोई आपसी अनबन समापत होगी इससे आपकी स् सिक सांती मिलेगी साती जीवन साती व्य परिवार के साथ सौपिंग और मोज मस्ती में समय व्यतित होगा जिसकी वजह से वातावन खुश्म नुमा रहेगा प्रेम संबंदों को लेकर पारिवरक सहमती मिलने से और अधिक प्रगाड़ता आएगी दोस्तों अब बात कर लेते और मोसम परिवर्तन से होने वाले स्वासंबंदी समस्याओं से बचाव रखें इसके लिए आप रोजाना योग करें व्यायाम करें प्रणायम करें और स्वस्त रहें